सोची सोची जिया हमरो काहे घबराता, ए daroga ji ho char din se piyawa ba na pata। Pawan Singh का एक जबरदस्त गीत जो कैसेट के दौर में इतना ज्यादा सुना गया था कि सारे रिकॉर्ड टूट गए थे। एक तो भोजपुरी का विरह गीत और उसके बाद pawan singh का आवाज। कैसेट के उस दौर में गाना हिट होने के लिए इसके अलावा और किसी चीज की जरूरत ही नहीं थी। और फिर ऐसे में pawan singh का ये गीत हिट कैसे नहीं होता। आज भी जब कोई इस गाने को सुनता है तो खुद को इस गाने को गुनगुनाने से रोक नहीं सकता है। और इसका उदाहरण हम लोग देख चुके हैं कि कैसे कुछ दिन पहले बक्सर के एक थाने के हाजत में एक कैदी बंद था और फिर ये गाना गुनगुनाता है, जिसका वीडियो कोई रिकॉर्ड करता है और सोशल मीडिया पर डाल देता है। रातों रात ये सोशल मीडिया पर गाना वायरल हो जाता है, वो व्यक्ति वायरल हो जाता है और फिर से एक बार ये गीत जो है चर्चा के केंद्र में आ जाता है। तो हमने सोचा कि हमारे आज के Janta Junction के विशेष कार्यक्रम एवरग्रीन भोजपुरी के लिए इससे बढ़िया और कौन सा गीत हो सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction का विशेष कार्यक्रम एवरग्रीन भोजपुरी देख रहे हैं और हम आज बात करेंगे कैसेट के दौर का एक और सुपरहिट गीत चार दिन से पियवा बा न पाता के बारे में। इस गीत की कहानी यह है कि एक महिला का पति पिछले चार दिनों से गायब है और वो उसे बहुत ढूंढती है और बहुत ढूंढने के बाद भी नहीं मिल रहा है और इसलिए वो थाने में रिपोर्ट लिखाने आई है और फिर दरोगा जी से गुहार लगा रही है। और गाने की शुरुआत होती है, सोची सोची जिया हमरो काहे घबराता, ए daroga ji ho char din se पियवा बा न पाता। शहर में खोजनी बजरिया बजरिया, कतही बलम जीना आवेले नजरिया, कतनो लगावतानी लागत नहीं खे पाता, ए daroga ji ho char din se पियवा बा न पाता। जिसका अर्थ है कि पत्नी अपने पति के बारे में सोच सोच कर घबरा रही है, परेशान हो रही है, क्योंकि उसका पति पिछले चार दिनों से नपाता मतलब गुम हो गया है और उसके बारे में उसकी पत्नी को कोई जानकारी नहीं है और इसलिए वो थाने में जाकर दरोगा से गुहार लगा रही है कि वो ढूंढे। पत्नी आगे बता रही है कि वो पूरे शहर में बाजार बाजार भटक चुकी है, लेकिन फिर भी उसके पति कहीं दिखाई नहीं दिए और वो कितना भी प्रयास कर रही है पता लगाने का, उसके सारे प्रयास व्यर्थ जा रहे हैं, कुछ जानकारी नहीं मिल रही है। आगे वो महिला दरोगा जी से बार-बार गुहार लगाती है कि वो रिपोर्ट लिखे और फिर उसके पति को ढूंढे। pawan singh के विरह गीतों में से सबसे बढ़िया गीतों में इसका नाम लेना गलत नहीं होगा। pawan singh की आवाज में इस विरह गीत को सुनकर आप भी भाव विभोर हो उठेंगे, कभी इसको गुनगुनाने लगेंगे तो कभी आप भावुक हो जाएंगे। हमने आपको ये तो बता ही दिया है कि इस गाने का क्रेज कितना अधिक है और इस कारण ये गीत बक्सर के थाने के हाजत में से गाने वाला एक लड़का रातों रात वायरल हो गया। इस बात से ये सिद्ध होता है कि ये गाना आज के दौर में भी लोगों को कितना पसंद आ रहा है। कैसेट के दौर का ये गाना आज से ग्यारह साल पहले YouTube पर वीडियो के साथ डाला गया था और फिर अब तक इस गाने को सिर्फ एक चैनल पर ही चालीस मिलियन से अधिक बार देखा जा चुका है।
pawan singh का ये गीत लोगों को बेहद पसंद आता है और लोग खूब प्रेम से सुनते हैं। और मुझे लगता है कि भोजपुरी को हमें इस गाने से जाना जाना चाहिए, न कि खेसारी लाल यादव के उस गाने से जिसमें उनका पति होली के दिन उनका अंग वस्त्र सलाई रिंच से खोलता है। बाकी अब आपको कौन सा भोजपुरी पसंद है और कौन सा भोजपुरी आपको सुनना है वो आपको तय करना है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि आप जो भोजपुरी सुन रहे हैं वो सिर्फ आपको ही नहीं, आपके घर को, आपके परिवेश को, आपके समाज को और सबसे अधिक आपके चरित्र को रिप्रेजेंट कर रहा है। बाकी अगर आपके पास भी कोई गीत हो जिसे हम Janta Junction के इस विशेष सेगमेंट में भोजपुरी एवरग्रीन में शामिल कर सके तो कमेंट के माध्यम से उस गाने का नाम या लिंक जरूर भेज दीजिएगा। बाकी देखते रहिए और सुनते रहिए भोजपुरी एवरग्रीन। कैमरे के पीछे है विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।